अनवारुल हक काकर पाकिस्तान के कार्यवाहक प्रधानमंत्री चुने गए हैं। Anwarul Haq Kakar बलूचिस्तान अवामी पार्टी के नेता हैं। वे 2018 में 6 साल के लिए सीनेट में चुनकर आए। बलूचिस्तान अवामी पार्टी उन 12 पार्टियों में शामिल रही है जो पीडीएम यानी कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट गठबंधन के तले शहबाज़ शरीफ सरकार को समर्थन दे रही थी। विपक्ष के नेता राजा रियाज का दावा है कि काकर का नाम उनकी तरफ से आया था, जिसे सत्ताधारी गठबंधन के नेता शहबाज़ शरीफ ने स्वीकार कर लिया। सत्ताधारी गठबंधन और विपक्ष की तरफ से तीन तीन नाम आए थे, जिनमें से काकर के नाम पर सहमति बनी। राजा रियाज का कहना है कि बलूचिस्तान जैसे छोटे सूबे से केयरटेकर पीएम बनाने के उनके सुझाव को माना गया ताकि सूबे की समस्याओं को दूर करने में मदद मिले। पाकिस्तान के राष्ट्रपति आरिफ अलवी ने अनवारुल हक काकर के नाम को मंजूरी दे दी है। काकर जल्द ही पाकिस्तान के आठवें कार्यवाहक प्रधानमंत्री के तौर पर शपथ लेंगे। काकर 2008 में पीएमएलक्यू की टिकट पर चुनाव लड़ चुके हैं, लेकिन हार गए थे। वे 2018 में निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर सीनेट में चुनकर आए। 2018 में ही उन्होंने बलूचिस्तान अवामी पार्टी बनाई। वे पख्तून हैं और काकर जनजाति से आते हैं। वे बलूचिस्तान के बड़े नेता माने जाते हैं। वे सीनेट की ओवरसीज़ पाकिस्तानी और मानव संसाधन विकास मामलों के स्थायी समिति के अध्यक्ष रह चुके हैं। वित्त, राजस्व, विदेशी मामलों और विज्ञान तकनीकी की बिजनेस एडवाइजरी कमेटी के सदस्य के तौर पर भी काम कर चुके हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी दोनों ही दलों के साथ उनके अच्छे रिश्ते रहे हैं। यही वजह है कि विपक्ष और सत्ताधारी गठबंधन दोनों ने उनके नाम पर सहमति जता दी। शहबाज़ शरीफ ने मौजूदा नेशनल असेंबली का कार्यकाल पूरा होने से तीन दिन पहले ही उसे भंग कर दिया था। इसके बाद पाकिस्तान की कार्यवाहक सरकार पर 90 दिन के भीतर चुनाव कराकर नई चुनी सरकार को सत्ता हस्तांतरित करने की जिम्मेदारी है। कार्यवाहक सरकार कोई नीतिगत फैसला नहीं ले सकती, सिर्फ रूटीन के सरकारी काम और जन सरोकार से जुड़े कुछ फैसले ले सकती है।